नमस्कार, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में चंद्रगुप्त नाटक जयशंकर प्रसाद के द्वारा रचित है। इस नाटक की समीक्षा और पात्र परिचय पर एक नज़र डालेंगे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। चंद्रगुप्त के जन्म से पहले तक मौर्य वंश ने कोई भी ऐतिहासिक कार्य नहीं किया था। तब तक मौर्य शब्द का कोई नामो निशान भी नहीं था। चंद्रगुप्त के कारण मौर्य वंश का नाम सर्वत्र फैला। केवल भारतवर्ष ही नहीं बल्कि ग्रीस आदि समस्त देशों से परिचित करा दिया। चंद्रगुप्त नाटक जो है वह ऐतिहासिक नाटक है। आइए इस नाटक में आए हुए पात्रों को देखते हैं। चाणक्य जो विष्णुगुप्त नाम से भी विख्यात है, मौर्य साम्राज्य का निर्माता है। मुख्य पात्र नाटक पूरा इसी पात्र के ऊपर निर्भर है। तो चंद्रगुप्त नाटक का मुख्य पात्र चाणक्य विष्णुगुप्त है। नाटक पूरा रूप से इसी पात्र के ऊपर निर्भर है। चंद्रगुप्त मौर्य सम्राट नाटक का नायक है, जो कि निर्भीक, दृढ़ और आत्मविश्वास से परिपूर्ण है। नंद मगध का सम्राट है, राक्षस मगध का अमात्य, वररुचि कात्यायन यह मगध का अमात्य, शकटार मगध का मंत्री, अंभिक तक्षशिला का राजकुमार, पर्वतेश्वर पंजाब का राजा, पोरस, सिंहरन मालवगण मुख्य का कुमार जो कि एक गौण पात्र है। लेकिन चाणक्य, चंद्रगुप्त, अलका, अंभिक इन सभी पात्रों पर इसका प्रभाव है। नाटक को प्रचलित करने का कार्य करता है सिकंदर ग्रीक विजेता, फिलिप्स सिकंदर का क्षत्रप, मौर्य सेनापति चंद्रगुप्त का पिता, एनिकार्ट्रिसिज सिकंदर का सहचर, देवबल नागदत्त गणमुख्य मालव गणतंत्र के पदाधिकारी, साइबर्टियस मेगस्थनीज यवनदूत, गंधार नरेश अंबिक का पिता, सेल्यूकस सिकंदर का सेनापति, दंडयायन एक तपस्वी, अलका मुख्य नारी पात्र है, गंधार नरेश की पुत्री, तक्षशिला की राजकुमारी अंबिक की बहन। राजकुमारी दयालु गुणी और साहसी थी। सुवासिनी शकटार की कन्या, कल्याणी मगध राजकुमारी, नीला लीला कल्याणी की सहेली है। मालविका सिंधु देश की कुमारी मुख्य नारी पात्र। यह एक संघर्षशील स्वाभिमानी स्त्री है जो कि अशिक्षित भी है। कार्नेलिया सेल्यूकस की कन्या, मौर्य पत्नी, चंद्रगुप्त की माता, एलिस कार्नेलिया की सहेली। चंद्रगुप्त नाटक की समीक्षा। चंद्रगुप्त नाटक चार अंकों में विभाजित है। इनमें से तीन घटनाएँ ऐतिहासिक है। कौन कौन सी तीन घटनाएँ ऐतिहासिक है? अलक्षेंद्र का आक्रमण, नंदकुल की पराजय, सेल्यूकस का प्रभाव। यह तीन घटनाएँ इसमें ऐतिहासिक है। आइए प्रथम अंक देखते हैं। चंद्रगुप्त नाटक का प्रथम अंक में तक्षशिला के गुरुकुल के मठ का चित्रण है, जिसमें चाणक्य और सिंहरण का वार्तालाप है। प्रथम अंक में अलक्षेंद्र का आक्रमण होता है, नंदकुल का विनाश होता है और सभी पात्रों को संघर्षरत दिखाया गया है। प्रथम अंक में ग्यारह दृश्य है। अब इन ग्यारह दृश्यों को भी हम देखते हैं। स्थान तक्षशिला के गुरुकुल का मठ, जहां चाणक्य और सिंहरण के बीच बातचीत होती है। इसमें दूसरा, इसमें मगध सम्राट की विलासिता का जिक्र है, जिसमें विलासी युवक और युवतियों का विकार दिखाई देता है। तीसरा, पाटलिपुत्र में एक भगन कुटीर, जहां चाणक्य और प्रतिवेशी के मध्य संवाद। चौथा, कुसुमपुर के सरस्वती मंदिर के उपवन का पथ है, जिसमें राक्षस सुवासिनी, कल्याणी, नीला, ब्रह्मचारी, चंद्रगुप्त और लीला के मध्य संवाद है। पांचवा, मगध में नंद की राज्यसभा का दृश्य है, जहां राक्षसों और सभासदों के साथ नंद का दृश्य का वर्णन है, जिसमें चाणक्य, वररुचि, कल्याणी, चंद्रगुप्त, राजकुमारी और प्रतिहारी के बीच संवाद है। छठा, सिंधु नदी पर अलका और मालविका का दृश्य है, जिसमें यवन, सिंहरण और सैनिकों के मध्य संवाद है। सातवां, मगध का बंदी गृह का दृश्य, जहां चाणक्य, राक्षस और वररुचि के मध्य संवाद है। आठवां, गंधार नरेश का प्रकोष्ठ, जिसमें राजा चिंतायुक्त प्रवेश करते हैं, जहां राजा अलका, यवन और अंबिक के मध्य संवाद है। नौवां, पर्वतेश्वर की राज्यसभा, जिसमें चाणक्य और पर्वतेश्वर के बीच संवाद।
दसवां, कानन पथ में अलका जाती है हुई दृश्य है, जहाँ पर अलका, सेल्यूकस, चाणक्य और चंद्रगुप्त के मध्य संवाद। ग्यारहवा, सिंध तट पर दंडयायन का आश्रम, जहाँ एनिसाक्रिटिज, दंडयायन, अलका, चंद्रगुप्त, यवन, चाणक्य, सिकंदर और सेल्यूकस का प्रवेश है। द्वितीय अंक में पश्चिमोत्तर प्रांत की राजनीतिक स्थिति को प्रस्तुत किया गया है। फिलिप्स के चंगुल से कर्नेलिया का चंद्रगुप्त द्वारा उद्धार, इसके पश्चात कर्नेलिया का चंद्रगुप्त का अपना बन जाना दिखाई दिया है। विदेशी सेना की यथास्थिति चाणक्य को प्राप्त होना, मगध का पुनः समस्त कार्य व्यापारों का केंद्र बनना, चंद्रगुप्त का दोनों गणतंत्रों का सेनापति बनना। द्वितीय अंक में दस दृश्य है। आइए उन दृश्यों पर एक नजर डालते हैं। उद्दावरण में सिंधु के किनारे ग्रीक शिविर के पास वृक्ष के नीचे कर्नेलिया बैठी हुई का दृश्य है, जिसमें कर्नेलिया, फिलिप्स, सिकंदर, एनिसाक्रिटिज, अम्बिक, सेल्यूकस और चंद्रगुप्त के मध्य वार्तालाप है। दूसरा में झेलम तट का वनपथ, अलका, चाणक्य, चंद्रगुप्त, गंधार राज, सिंहरण, कल्याणी सेनापति और पर्वतेश्वर के मध्य वार्तालाप। तीसरा है युद्ध क्षेत्र, सैनिकों के साथ पर्वतेश्वर, चंदेश्वर, पर्वतेश्वर सेनापति, कल्याणी, चंद्रगुप्त, सेल्यूकस, सिंहरण, सिकंदर के मध्य वार्तालाप। चौथा, मालव के में सिंहरण के उद्यान का एक अंश, मालविका, चंद्रगुप्त, चाणक्य और सैनिक के बीच वार्ता। पांचवा, स्थल बंदी गृह, घायल सिंहरण और अलका, अलका सिंहरण और पर्वतेश्वर के बीच वार्ता। छठा, मालव के स्कंधारवार में युद्ध परिषद, देवबल, नागदत्त, सिंहरण, गणमुख और चाणक्य के मध्य वार्ता। सातवां, पर्वतेश्वर का प्रवेश, जहां अलका और पर्वतेश्वर के मध्य वार्ता। आठवां, रावी के तट पर सैनिकों के साथ मालविका और चंद्रगुप्त नदी के में दूर पर कुछ नावें, चंद्रगुप्त, मालविका, सैनिक, सिंहरण, अलका और यवन के मध्य वार्ता। नौवा, शिविर के समीप कल्याणी और चाणक्य, जहां राक्षस कल्याणी और चाणक्य के मध्य वार्ता। दसवां, मालव दुर्ग का भीतरी भाग, एक शून्य परकोटा, जहां मालविका, अलका, सिंहरण, सिकंदर, यवन और मालव सैनिक के मध्य वार्ता।
तृतीय अंक में चाणक्य के ज्ञान और बुद्धि से चंद्रगुप्त को शक्तिशाली बनाना और नंद का विनाश करना, चंद्रगुप्त को समस्त प्रजा द्वारा राजा स्वीकारना, इस अंक में नौ दृश्य है। तो तृतीय अंक में नौ दृश्य है। आइए एक नजर डालते हैं तृतीय अंक के नौ दृश्य पर। पहला, विपाशा तट का शिविर जहां राक्षस टहलता हुआ, राक्षस चर नायक और नवागत सैनिक के मध्य वार्ता। दूसरा, रावी तट के उत्सव शिविर का एक पथ पर्वतेश्वर अकेले टहलते हुए पर्वतेश्वर का आत्महत्या करने का प्रयास, चाणक्य पर्वतेश्वर वृद्ध गंधार नरेश कार्नेलिया चंद्रगुप्त फिलिप्स कल्याणी और राक्षस के मध्य वार्ता। तीसरा, रावी का तट सिकंदर का वेरा प्रस्तुत है, चाणक्य और पर्वतेश्वर सिकंदर चंद्रगुप्त और सिल्यूकस के मध्य वार्ता। चौथा, पथ में चर और राक्षस, चर राक्षस सिहरन अलका चाणक्य पर्वतेश्वर चंद्रगुप्त मालविका के बीच वार्ता। पांचवा, मगध में नंद की रंगशाला जहां नंद सुवासिनी के साथ दुर्व्यवहार करना चाहता है किंतु राक्षस के आने पर रुक जाता है। छठा, कुसुमपुर का प्रांत भाग चाणक्य मालविका अलका और शकटार। सातवां, नंद के राज मंदिर का एक प्रकोष्ठ नंद वररुचि स्त्री प्रतिहार मालविका। आठवां, कुसुमपुर के प्रांत में पथ चाणक्य पर्वतेश्वर अलका मौर्य शकटार चंद्रगुप्त वररुचि नागरिक। नौवां, नंद की रंगशाला सुवासिनी और राक्षस बंदीवेश में नंद राक्षस नागरिक शकटार चंद्रगुप्त वररुचि चाणक्य। चतुर्थ अंक में पर्वतेश्वर के मृत्यु के पश्चात कल्याणी का आत्महत्या कर लेना। सभी आंतरिक विद्रोह को चाणक्य समाप्त कर देता है। राक्षस एवं सुवासिनी और चंद्रगुप्त एवं कार्नेलिया विवाह कर लेते हैं। तत्पश्चात चाणक्य राजनीति से विश्राम लेता है और यह कहकर कि चीर विश्राम के लिए संसार से अलग होना चाहता हूँ। चतुर्थ अंक में चौदह दृश्य है। पहला दृश्य है मगध में राजकीय उपवन कल्याणी पर्वतेश्वर चाणक्य और चंद्रगुप्त। चाणक्य महत्वाकांक्षा का मोती निष्ठुरता के सीपी में रहता है, ये चाणक्य का कथन है। पथ में राक्षस और सुवासिनी दूसरा में है। तीसरे अंक में परिषद गृह राक्षस शकटार कात्यायन मौर्य पत्नी सुवासिनी दैवारिक चर मालविका और चाणक्य। चौथा प्रकोष्ठ में चंद्रगुप्त का प्रवेश, चंद्रगुप्त मालविका और कुंच की।
पांचवा, प्रभात राज मंदिर का एक प्रांत, चंद्रगुप्त प्रतिहारी चाणक्य और सिंहरण। चंद्रगुप्त अधिक हर्ष, अधिक उन्नति के बाद ही तो अधिक दुख और पतन की बारी आती है, यह चंद्रगुप्त का कथन है। छठा, सिंध तट पर्णकुटी चाणक्य कात्यायन चर अंबिक अलका नागरिक और सुवासिनी। सिंहरण मनुष्य साधारण धर्मा पशु है, विचरणशील होने से मनुष्य होता है और निस्वार्थ कर्म करने से वही देवता भी हो जाता है। सातवां कपिस में एलेक्जेंड्रिया का राजमंदिर, कर्नेलिया और उसकी सखी राक्षस एलिस और सिल्यूकस। पथ में चंद्रगुप्त और सैनिक नायक चंद्रगुप्त और सैनिक। नौवा ग्रीक शिविर, कर्नेलिया, एलिस, दासी सुवासिनी और सिल्यूकस। दसवां युद्ध क्षेत्र के समीप चाणक्य और सिंहरण, चर चाणक्य सिंहरण, चंद्रगुप्त, सिल्यूकस और अंबिक। ग्यारहवा शिविर का एक अंश चिंतित भाव में राक्षस का प्रवेश, राक्षस सुवासिनी, कर्नेलिया, चंद्रगुप्त और सिल्यूकस। पथ में साइवर्टिज और मेगस्थनीज, साइवर्टियस, मेगस्थनीज, सिल्यूकस और कर्नेलिया। तेरहवा दंडनारायण का तपोवन ध्यानस्थ चाणक्य भयभीत भाव से राक्षस और सुवासिनी का प्रवेश, मौर्य चंद्रगुप्त और प्रतिहारी। चौदहवा राज्यसभा एक ओर सपरिवार चंद्रगुप्त और दूसरी ओर से एलिस, साइवर्टियस, मेगस्थनीज और कर्नेलिया के साथ सेल्यूकस का प्रवेश, सब बैठते हैं चाणक्य। चंद्रगुप्त नाटक मौर्य साम्राज्य के उत्थान और मगध के राजा घनानंद के पतन की कहानी इसमें बयां होती है। चंद्रगुप्त नाटक चाणक्य के प्रतिशोध और विश्वास की कहानी कहता है। इसमें प्रेम के लिए त्याग भाव दिखाया गया है। इसमें सरल हिंदी भाषा का उपयोग दिखाई देता है। इस नाटक का प्रकाशन 1931 में हुआ था, इसे भी याद रखना है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं। तब तक वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।